नमस्कार, जय साई राम। मैं Brij mohan suri स्वागत करता हूं आपका अपने इस चैनल में। आज हम बात करेंगे घर से निकलते वक्त आपके लिए क्या शुभ और क्या अशुभ। यानी जब आप घर से निकलते हैं तो आपको क्या दिखे तो आपके लिए शुभ है और क्या ना दिखे आपके लिए शुभ है। सबसे पहले बता दूं कि ये सब बातें मानने की होती हैं, यदि आप मानते हैं तो। नहीं मानते हैं तो इन पर कोई चर्चा नहीं है। एक्चुअल में शुभ या अशुभ वाइब्रेशन के ऊपर डिपेंड करता है। ये हम नेगेटिव वाइब्रेशन और पॉजिटिव वाइब्रेशन से लेते हैं। जैसे किसी का छींक आना, नेगेटिव वाइब्रेशन वहाँ से इकट्ठी होकर निकलती है, इसलिए उसको अशुभ माना जाता है। बिल्ली जो है नेगेटिव वाइब्रेशन देती है, इसलिए बिल्ली का देखना अशुभ माना जाता है, रास्ता काटना अशुभ माना जाता है, क्योंकि बिल्ली को वाइब्रेशन पहले मिल जाती है और वह उधर से मतलब एक तरफ से दूसरी तरफ भागती है, जिससे पता चलता है कि आने वाले रास्ते में हमारा नुकसान हो सकता है। लेकिन इसके पीछे बहुत सारी धारणाएं अलग-अलग बना ली गई। तो आइए अब हम बात करते हैं कि क्या शुभ है और क्या अशुभ है। घर के बाहर यदि आप निकलते हैं और आपको किसी का जनाजा नजर आता है तो वह आपके लिए अति शुभ है। क्यों? क्योंकि कहते हैं कि प्रत्येक शव यात्रा में भगवान शिव का वास होता है, क्योंकि सभी राम राम का नाम बोल रहे होते हैं तो भगवान शिव साथ ही होते हैं। और इसका एक मुख्य कारण और भी है। आपने देखा होगा कि जब कोई मर जाता है तो वहां पर एकत्रित सभी लोग उस समय एक ही बात कर रहे होते हैं, दुनिया में क्या फ़ायदा है, सब कमाने का क्या फ़ायदा है, सब यहीं पर है, बंदे को पाप नहीं करने चाहिए। यानी अच्छे अच्छे विचार लोगों के मन में आ रहे होते हैं। तो ये दुनिया दो वाइब्रेशन पर चलती है, एक नेगेटिव वाइब्रेशन, एक पॉजिटिव वाइब्रेशन। जब हम अच्छा सोचते हैं तो आसमान से हमें अच्छी वाइब्रेशन, यानी जब हम पॉजिटिव सोचते हैं तो हमारी बॉडी से पॉजिटिव वाइब्रेशन ऊपर की तरफ जाती है और परमात्मा की वाइब्रेशन जो पॉजिटिव होती है उसे खींच कर ले आती है। जब हम नेगेटिव सोचते हैं तो हमारी बॉडी से नेगेटिव वाइब्रेशन निकलती है और जो दैत्यों द्वारा छोड़ी गई नेगेटिव वाइब्रेशन है उसे खींच कर ले आती है। तो इसी प्रकार जब लोग इकट्ठे होकर अच्छी बातें करते हैं तो पॉजिटिव वाइब्रेशन का भंडार होता है वहां पर। तो इसका अर्थ ये हुआ कि जब हम घर से निकले, हमें किसी की शव यात्रा नजर आई तो हमें पॉजिटिव वाइब्रेशन मिली, हमारा काम अच्छा होगा।
बिल्ली नजर आई तो नेगेटिव वाइब्रेशन, मतलब कार्य अच्छा नहीं होगा। ब्राह्मण यदि नजर आ जाए तो कहते हैं कि कार्य बिगड़ जाते हैं, अधूरे रह जाते हैं। यदि कोई घड़ा लेकर खड़ा हो, पानी का भरा हुआ आपको नजर आ जाए, बाल्टी लेके खड़ा हो, गिलास लेकर नजर आ जाए तो बहुत ही शुभ माना जाता है। परंतु कहीं खाली घड़ा, खाली गिलास, खाली बाल्टी नजर आ जाए तो बहुत अशुभ माना जाता है। जब आप घर से निकलते हैं तो कोई झाड़ू नहीं लगाता होना चाहिए आपके घर में, यानी कि झाड़ू ना लगाए। परंतु कहीं आप बाहर निकले, घर से बाहर निकले और कोई सफाई सेवक, सफाई सेवक आपको नजर आ जाए तो वह भी अति शुभ माना जाता है। यदि आप किसी बहुत खास काम जा रहे हैं और रास्ते में कहीं आपको नाग देवता, सांप के दर्शन हो जाएं तो वह शुभ माना जाता है, बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। घर से निकलते ही यदि नंगा बच्चा, बिल्कुल नंगा हो, वो नजर आ जाए, नग्न बच्चा, तो वह भी शुभ माना जाता है। परंतु यदि लड़की नंगी नजर आ जाए, छोटी बच्ची, यदि वो कपड़े नहीं पहने हैं, छोटी सी कन्या, तो वह शुभ नहीं माना जाता है। तो इसी प्रकार यदि आप जा रहे हैं और बिल्ली आपका रास्ता काटती है तो आपको वहाँ पर थोड़ी देर रुककर फिर वहाँ से निकलना चाहिए। और यदि आप चाहते हैं कि सब कार्य शुभ हों तो घर से निकलते वक्त कहीं आप शुभ कार्य के लिए जा रहे हैं तो घर से निकलते वक्त किसी कन्या को कहिए कि वह मेन दरवाजे पर पानी लेकर खड़ी हो जाए, मुंह मीठा करके पानी पीकर उस कन्या को कुछ देकर घर से निकलिए, आपके सभी कार्य बड़े आराम से होंगे। या फिर घर से निकलते हुए रास्ते में कहीं कोई मंदिर पड़ता है तो वहां पर आप दर्शन जरूर लीजिए। क्यों? क्योंकि मंदिर से पॉजिटिव वाइब्रेशन आपको मिलेगी जो आपके सभी बिगड़े कार्य बनाएगी। आप घर से जा रहे हैं और यदि आपको कहीं पर कुत्तों की टोली नजर आती है, कई बार हम लोग क्या देखते हैं आठ दस कुत्ते इकट्ठे होकर बैठे होते हैं या खड़े होते हैं, तो ये भी शुभ माना जाता है। यदि आपको मोर, तोता ये सब रास्ते में नजर आए तो ये शुभ होता है। भिखारी, भिखारी यदि आपको खाना खाता हुआ नजर आए तो ये अति शुभ माना जाता है। परंतु भिखारी यदि आपसे भीख ना मांगे और रोता हो, रो रहा हो तो वह अशुभ है, शुभ नहीं है। परंतु यदि आप उसको दक्षिणा दे दें तो वह भी शुभ हो जाता है। यानी भिखारी यदि रोता हुआ नजर आए तो उसे दक्षिणा जरूर देनी चाहिए, वरना आपका कार्य बिगड़ जाएगा। यदि आप कोर्ट कचहरी के लिए निकले हैं, कोर्ट कचहरी के लिए निकले हैं और आपको रास्ते में कोई पंचर गाड़ी नजर आ जाती है तो ये आपके लिए शुभ नहीं है। तो आपको चाहिए वहां पर रुकें, और कुछ पानी वगैरह पीकर फिर आगे चलें। एक बार फिर बता दूं कि ये शुभ और शुभ नेगेटिव और पॉजिटिव वाइब्रेशन के साथ होता है। इसी तरह से इसको माना जाता है और बहुत सारी बातें ज़िंदगी में शुभ मानी जाती हैं, बहुत सारी अशुभ मानी जाती हैं। कुछ लोग कुछ लोगों को अशुभ मानते हैं, परंतु मैं समझता हूँ कि यदि आप परमात्मा को मानने वाले हैं और यदि आप घर से परमात्मा का नाम लेकर निकले हैं तो आपके लिए सब ही शुभ है। परंतु मैंने यहाँ फिर भी जो प्रचलित है वह सब आपको बताया है। यदि आप मेरी माने तो मैं इन बातों पर विश्वास नहीं करता हूँ। क्यों? क्योंकि मैं समझता हूँ कि सब कुछ शुभ है यदि आपके अंदर पॉजिटिव वाइब्रेशन है, यदि आप परमात्मा को मानने वाले हैं तो आपके लिए कुछ भी अशुभ नहीं है। हाँ, आप दूसरों की मदद करते रहिए तो आपके लिए सब कुछ शुभ है। बिल्ली के रास्ता काटने से मेरी लाइफ में कोई फ़र्क इसलिए नहीं पड़ता क्योंकि मैं परमात्मा को मानने वाला हूँ। अब आप कहें कि मैंने ये वीडियो यहाँ क्यों दिखाया, तो ये इसलिए दिखाया कि लोग जानना चाहते हैं, मुझे फ़ोन करते हैं कि बताइए कि क्या शुभ है और क्या अशुभ है, तो मैंने आपको बता दिया। लेकिन मैं इन चीज़ों को पर्सनली तौर पर नहीं मानता हूँ। मेरा मानना है कि परमात्मा को मानिए, परमात्मा की पॉजिटिव वाइब्रेशन बॉडी में लीजिए तो आपके लिए कुछ भी शुभ और कुछ भी अशुभ नहीं रहेगा। जय साई राम।